As per GATE score and GATE marks हमारे पास कौन कौन से Career Options अवेलेबल है सर जी? डिटेल में चर्चा करेंगे आज के वीडियो में। साथ ही साथ मुझे पता है आपके मन में कुछ सवाल है, सर जी मेरा तो लो GATE स्कोर है, तो क्या मैं पी एस यूज़ के लिए एलिजिबल हूँ? क्या मैं एम टेक कर सकता हूँ इन I I Ts, N I Ts, triple I Ts? Tension मत लो, डिटेल में बता रहा हूँ, आराम से सुनना एंड तक, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट, GATE स्कोर कार्ड से दो रास्ते हैं। पहला रास्ता प्रोग्राम में पार्टिसिपेट हो जाओ, जैसे M tech, M S, P H D research. दूसरा नौकरी कर लो, ठीक है। तो जो पहला रास्ता है, ठीक है, जो एम टेक वाला पार्ट है, उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है ये समझना कि आपका GATE स्कोर तीन साल तक वैलिड रहता है। हाँ, अगर आज आपने GATE एग्ज़ाम लिखा, इस साल अगर आप एम टेक कॉलेज में दाखिला नहीं लेना चाहते तो उसी स्कोर से अगले साल ट्राई कर सकते हो, उसी स्कोर से उसके अगले साल भी ट्राई कर सकते हो। तो तीन साल तक वैलिडिटी रहती है। ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट है। और मुझे पता है कि आपके GATE स्कोर कार्ड में तीन चीज़ें आपको दिखाई दे रही होगी, marks, rank and GATE score. इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट एमटेक के लिए होता है GATE स्कोर। ऐसा क्यों सर जी? क्योंकि GATE स्कोर एक नॉर्मलाइज्ड होता है और जो मार्क्स होते हैं वो नॉर्मलाइज्ड नहीं होते हैं। पेपर अगर इजी आ गया तो सभी के मार्क्स ज़्यादा, इसका मतलब ये नहीं कि सभी होशियार थे। और अगर पेपर टफ सभी के मार्क्स कम, इसका मतलब ये नहीं कि सभी के सभी बेवकूफ़ थे, ठीक है। इसलिए इससे बचने के लिए GATE स्कोर का यहाँ पर कैलकुलेशन इंट्रोड्यूस किया गया था और GATE स्कोर को तवज्जो दिया जाता है कि इसके बेसिस पर आपका डिसीजन होगा, यानी वो कमेटी डिसाइड करेगी कि आप किसके लिए एलिजिबल हो या नहीं, ठीक है। तो ये एक क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। अब अगर आपका GATE मार्क्स थर्टी फोर्टी है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका GATE स्कोर अराउंड फोर हंड्रेड से फाइव हंड्रेड होगा और इससे बस आपको स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज के लिए एमटेक की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। स्टाइपेंड भी मिलता है, कितना मिलता है? ट्वेल्व थाउजेंड फोर हंड्रेड के करीब आपको पर मंथ का स्टाइपेंड मिलता है। ये पहला पॉइंट है कि ये आपने GATE क्वालिफाई किया है तो एक एमटेक इन स्टेट कॉलेज या कोई प्राइवेट कॉलेज में आप अप्लाई कर सकते हो। थोड़ा अगर उससे आगे बढ़े, जैसे फोर्टी से फिफ्टी स्कोर किया है मार्क्स और GATE का आपका जो स्कोर है वो है फाइव हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड, उस केस में आपको एनआईटी मिल सकता है, पर सम ब्रांचेस जो इतने फेमस ब्रांचेस नहीं है वो ब्रांचेस आपको मिलेंगे। अगर आपको टॉप ब्रांचेस चाहिए कोर में तो उस केस में आपका GATE मार्क्स फिफ्टी से सिक्सटी होना चाहिए, GATE स्कोर सिक्स हंड्रेड से सेवन हंड्रेड होना चाहिए, तो आप एनआईटी में जो टॉप ब्रांचेस है वो आपको मिल जाएगी। और न्यू आईआईटीज़ के अंदर जो मैंने आपको अभी अभी कहा जो ओकेश ब्रांचेस है उसके लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। या कभी-कभी अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी में हो तो न्यू आईआईटीज़ में भी टॉप ब्रांचेस जो है वो आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई जब आपकी मार्क्स फिफ्टी से सिक्सटी था, बट अगर आपका मार्क्स सिक्सटी टू सेवेंटी है, you are into the good score ना, क्योंकि सिक्सटी टू सेवेंटी यानी GATE स्कोर आपका सेवन हंड्रेड से एट हंड्रेड है और उस केस में आपको आईआईटीज़ और आईएससी मिल जाएगा, ठीक है। और फिर उसमें भी कभी ऐसा हो सकता है कि कंपटीशन अगर अच्छा खासा है तो जो आपका मन चाहा ब्रांच है वो ना मिले, जैसे लो मीडियम एंड टॉप। तो टॉप शायद ना मिले, मीडियम वाला मिल जाएगा, बट अगर आपको टॉप चाहिए तो फिर आपको टॉप मार्क्स भी लाने पड़ेंगे। 70 से 80 अगर आपका मार्क्स है, 800 से 900 आपका GATE स्कोर है, तो top branches in I I Ts, I S C आपको मिल जाएगा। और अगर इससे ज़्यादा है तो यार फिर तो क्या ही कहना, जो आपको चाहिए वो सब कुछ आपको मिल जाएगा। आपको पी एस यू भी मिल जाएगा, आपको आई I T Bombay जो भी आपको चाहिए, I S C चाहिए, आई I T Delhi, Kharagpur, है ना, आपको सब कुछ मिल जाएगा जो ब्रांच आपको चाहिए। तो जो टॉपर है उनका तो क्या ही कहना, बट जो लो GATE स्कोर, जो मीडियम GATE स्कोर वाले हैं उनके लिए ये एक स्ट्रक्चर है। और जो पीएसयू आप एक्सपेक्ट कर सकते हो वो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है, कि पीएसयू के लिए। बट ये कोई गोल्डन रूल नहीं है। क्यों? क्योंकि है ना, एक बार ऐसा हुआ था कि कोल इंडिया का वैकेंसी आया था माइनिंग के लिए 799 वैकेंसी, तो जिसने जस्ट GATE क्वालिफाई भी किया ना उसको भी मिल गया कोल इंडिया, परमानेंट जॉब, सरकारी नौकरी। सोचो तो अगर नंबर ऑफ वैकेंसी ज़्यादा है तो उस केस में अगर आपका लो GATE स्कोर हो जाए ना तो भी चल जाता है, वो पीएसयू के लिए बता रहा हूँ। सिमिलरली अगर एमटेक में अगर किसी का रुझान ना हो तो मतलब अच्छे आईआईटीज़ में फिर वेकेंट हो जाती है पोजीशंस, तो नेक्स्ट नेक्स्ट राउंड होती है, अब तो राउंड भी बढ़ा दिया गया है, तो आपको नीचे नीचे राउंड में आपको मिल जाएगा I I Ts, N I Ts, triple I Ts, बस आपको वेट ज़्यादा करना पड़ेगा, बाकी कुछ नहीं। तो ये चीज़ें हैं आपको पता होनी चाहिए। बाकी बीआरसी से भी मतलब आप कर सकते हो एमटेक या फिर गवर्नमेंट जॉब, और इसी का जो स्कोर है उसी का मदद आप लेते हुए बीआरसी में भी जा सकते हो। तो ये चीज़ भी है, बहुतों को पता नहीं होती तो मैं आपको बता देता हूँ। बाकी बीआरसी पर भी मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, यूट्यूब पर टाइप कर लेना BRC detail video by Shrenik Jain sir, तो आपको मिल जाएगा कि कौन सा प्रोग्राम है, कैसे उसमें जॉब रहती है, सैलरी क्या है, so on and so forth, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि Career wise मैंने आपको बता दिया कि M Tech, M S, P H D अगर आपको अच्छे कॉलेजेस से करना है तो ये चीज़ें हैं, और कौन से ब्रांचेस और कौन से कॉलेजेस आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। बात करते हैं पीएसयू के बारे में, इस पर भी मैंने डिटेल चर्चा की है प्रीवियस वीडियो में, बट अभी के लिए मैं आपको कुछ की पॉइंटर्स दे देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट है कि आपको ये समझना है कि पीएसयू के अंदर जो रिसेंट GATE स्कोर है वही चलता है। अगर अभी 2024 का GATE स्कोर है तो उसी से नौकरी मिलेगी, 2023 से नहीं मिलेगी, 2022 से नहीं मिलेगी। सो पास थ्री जो वैलिड थ्री इयर्स का है वो पीएसयू में नहीं चलता है, जो रिसेंट है उसी से मिलेगा। ये 99% है। एक एक आध परसेंट ऐसे स्टेट कंपनीज आती है जो कहती है पास थ्री इयर्स का GATE स्कोर चल जाएगा, तो ठीक है यार, बट जो अच्छी महारत्न नवरत्न है ना ये जो है तो उसके लिए तो रिसेंट GATE स्कोर चाहिए। दूसरा एज क्राइटेरिया रहता है जो कभी कभी कट टू कट रहता है, 25, 26, 27, 28 ऐसा होता है पीएसयूज में, तो वो आपको ध्यान रखना है। फिर बी बी टेक का परसेंटेज होता है जो अगर 60%, 65% अगर आपका नहीं है तो आप उधर ही फिर निगलेक्ट हो जाओगे। ए I R one भी आ गया तो भी आप not eligible हो जाओगे। बाकी पी एस यूज़ के अंदर ये डिपेंड करता है कि आपका जो रैंक है ना और जो मार्क्स और जो स्कोर है वो कितने वैकेंसी के रिस्पेक्ट में चेक किया जा रहा है। अगर मान लो किसी ब्रांच में वैकेंसी दस है तो आपको लगता है क्या कि जिसका 500 अगर रैंक है उसको बुलाया जाएगा? नहीं बुलाया जाएगा ना। तो वही चीज़ है। तो मतलब डिपेंड करता है, अगर वैकेंसी आ जाए सौ तो फिर वो बैंड बढ़ जाता है, ठीक है, फिर बहुतों को इंटरव्यू के लिए कॉल आ जाता है। और एमटेक के लिए भी ऐसा होता है कि ऐसा नहीं है कि आपका अच्छा स्कोर आ गया तो आपको सीधा मिल जाएगा, रिटर्न भी होता है, इंटरव्यू भी होता है। तो इसमें भी ऐसा होता है, पीएसयू के अंदर क्या होता है, जो एग्जामिनेशन है ना उसके अंदर रिटर्न जनरली कम होता है, इंटरव्यू और ग्रुप डिस्कशन होता है, ठीक है। सो ऐसे दो एग्जाम्स यहाँ पर भी होता है। और फिर वो वेटेज ऐसे रखते हैं कि 75% हम देंगे उसके लिए, GATE स्कोर के लिए, फिर बाकी का जो पच्चीस टक्का है वो इसमें बांट लेंगे, वो उनके हिसाब से वो करते हैं। तो ये चीज़ें रहती है, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि रीसेंट GATE स्कोर ही लेते हैं, एज क्राइटेरिया परसेंटेज होता है, रैंक Marks, और इसमें वो वैकेंसी पर डिसाइड होता है किसको कितना बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए और बाकी चीज़ों के लिए। एंड एप्लीकेशन फ़ीस होती है, ये एक दुखद बात है बट होती तो है एप्लीकेशन फ़ीस जनरल वालों के लिए कभी-कभी थाउजेंड तक भी रहती है, जो बहुत दर्द देता है मुझे कि इंटरव्यू के लिए इतना फ़ीस क्यों लेना किसी से, ऑलरेडी GATE के लिए इतना पैसा भर रहे हैं स्टूडेंट्स, बट कुछ कर नहीं सकते। एंड अगर आप रिजर्वेशन हो तो एग्जेम्पशन आपको मिल जाता है। आ, तो ये सारी चीज़ है, ठीक है। तो पीएसयू भी मिल जाता है, मैंने अभी अभी कहा कोल इंडिया में ऐसा हो गया, और भी ऐसा था कि एक रिजर्वेशन वाला था N H P C N T P C में उसको मिल गया था, ठीक है, फोर थाउजेंड के अराउंड रैंक थी, और जनरल वालों में हज़ार के अराउंड कुछ उसका ये था रैंक, और उसको भी आ गया था इंटरव्यू का कॉल। तो वो नंबर ऑफ वैकेंसी पर डिसाइड होता है। मैंने कहा था अगर वैकेंसी ऐसे दस, सात, पंद्रह निकाले तो फिर कितने ही लोगों को कॉल देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें एमटेक और पीएसयू के लिए आपको एक अच्छे क्लैरिटी मिलनी चाहिए कि Marks और स्कोर में क्या-क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। And yes, that's it for today. I hope you enjoyed the video. इसके अलावा अगर कोई क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हो तो वो भी बताइएगा। That's it.